तो गाइज़ ये देखिए, मेरे यहाँ पर सेकेंड टाइम जो है बर्ड्स जो है ब्रीड कर रहा है। मैं कुछ ब्रीडिंग के बारे में ही इंफॉर्मेशन दूंगा। गाइज़ बहुत दिन हो गए गाइज़ वीडियो अपलोड नहीं हुआ है आप लोग। वो है दोस्तों बड़ा सा केज, बड़ा सा केज मतलब बहुत बड़ा नहीं दोस्तों और बहुत छोटा भी नहीं। कैल्शियम और मल्टीविटामिन और प्रोटीन, तो आपको ये सब चीज़ ध्यान में देना होगा क्योंकि सीड मिक्स से। Hello guys, welcome back to my channel pets care home channel में गाइस आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज फिर से मैं कुछ ब्रीडिंग के बारे में ही इंफॉर्मेशन दूंगा। गाइस बहुत दिन हो गए गाइस वीडियो अपलोड नहीं हुआ है, आप लोगों को बहुत सारा इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा या बहुत सारा क्वेश्चन भी हो सकता है मेरे बारे में, या क्या हो गया था भैया आप इतना दिन से वीडियो क्यों नहीं ला रहे थे। तो दोस्तों थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो चुके थे मेरा, और घर का जो कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था उधर भी देखना पड़ता था और ऑफिस भी जाना पड़ता था। गाइस बहुत बिजी हो गया था मैं। ऐसे में क्या होता है, बहुत सारे लोग कमेंट कर रहा था मुझे, इंस्टा भी कर रहा था, लेकिन मैं ठीक तरीके से रिप्लाई भी नहीं दे पा रहा था। तो दोस्तों बहुत दिनों बाद जो इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो कॉकटेल के बारे में ही बात करेंगे, और कॉकटेल के साथ साथ बजीज फ्रिंचेस का भी और जावा का भी ब्रीडिंग का थोड़ा सा टिप्स दे देंगे। तो गाइज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, एंड तक वॉच करना, और गाइज हो सके तो वीडियो को कमेंट करना, लाइक करना और दोस्तों में शेयर भी करना। और नीचे जो नए व्यूअर्स के लिए बेल आइकन होता है और रेड बटन जो होता है SUBSCRIBE वाला, उसको भी आपको ज़रूर दबाना है। तो गाइज चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज जब दो फीमेल एक साथ होते हैं तब भी बर्ड्स जो है अंडे ले करते हैं, लेकिन वो अंडे जो है फर्टाइल नहीं होता है, वो अनफर्टाइल होता है। क्योंकि आप लोग देखोगे तो मतलब बर्ड्स के अंदर जो जिस तरीके से मतलब हार्मोन मिलता है इनका, तो ये लोग स्वाभाविक बात है दोस्तों, ये लोग मतलब अंडे ले करता ही है, लेकिन वो अंडे जो है फर्टाइल नहीं आता, उसमें उसमें कोई ब्लड नहीं आता है दोस्तों। तो गाइस आपको ये चीज़ ही ध्यान देना है कि आपका मेल और फीमेल जो है कॉकटेल, वो मेल कंफर्म है एकदम फुल्ली, या आपने दो फीमेल आके रख चुके हैं। क्योंकि गाइस बहुत लोग कमेंट कर रहे थे मेरा कॉकटेल जो है एक या डेढ़ साल से ऊपर हो चुका है, लेकिन अंडे दे रहा है, लेकिन अंडे में से चिक्स नहीं निकल रहा है। चिक्स नहीं निकलने का कारण वही है दोस्तों, मान लीजिए दो आप क्रीमिनो टाइप के, मतलब इस टाइप के दो कॉकटेल लेके आए हो, दोनों का दोनों जो है फीमेल हो चुका है दोस्तों। तो फीमेल जब होता है तब क्या है, वो अंडे तो ले करता है, क्योंकि जब उसका उम्र होता है, जब उसका मतलब शरीर में कुछ हार्मोन बनता है, तब वो लोग अंडे ले करता है, लेकिन उस अंडे में जो है वो ब्लड नहीं आता, ब्लड नहीं आता दोस्तों, इसी वजह से अंडे जो है ख़राब हो जाता है। तो गाइस पहले जो है आपको कंफर्म कर लेना है डीएनए के थ्रू, या आप कोई जो एक्सपर्ट होता है, जो बर्ड्स एक्सपर्ट होता है, जो बर्ड्स का आवाज़ फीमेल और मेल में क्या होता है कॉकटेल में, मैं फीमेल फीमेल जो है हर जो नॉर्मली आवाज़ करता है वही आवाज़ सुनाई देगा, लेकिन उसका जो मेल है वो बहुत अच्छी तरीके से विजल कर रहा है। तो आप ये कंफर्म कर लीजिए, अगर आपके केज में जो बर्ड्स रखे हो, मतलब रखे हैं जो बर्ड्स, तो आपको चेक करना है, अगर वो मेल है तो बहुत अच्छा विजल करेगा, और अगर वो फीमेल है तो कोई विजल नहीं करेगा, सिर्फ जिस तरह से कॉकटेल नॉर्मली आवाज़ देता है उसी तरीके से देता रहेगा। तो आप जब कंफर्म हो जाएगा आपका मेल फीमेल, तो आपको एक चीज़ और देना है, वो है दोस्तों बड़ा सा केज। बड़ा सा केज मतलब बहुत बड़ा नहीं दोस्तों, और बहुत छोटा भी नहीं। ये बर्ड्स जो है बारह, दस से लेके बारह या चौदह इंच तक बड़े होते हैं। आपको उसी हिसाब से जो केज रिक्वायरमेंट है, मैंने मैं आप अगर पूछोगे मेरा जो केज है, केज कितना बड़ा है, तो गाइस मेरा जो केज है ये चार फीट इस तरीके यहाँ से लेके यहाँ तक चार फीट है, और इधर से लेके चौड़ाई जो है इसका दो फीट है। तो दो बाई चार का मैंने केज रेडी किया है खुद अपने हाथ से दोस्तों। टाइम मिलता है तो मैं केज भी बना लेता हूँ। तो गाइस खुद अपने हाथ से ही ये बनाया है। और इसका बॉक्स, अगर बॉक्स भी आप अगर पूछोगे तो ये बॉक्स जो है यहाँ से लेके नीचे तक, नीचे से लेके इस साइड तक जो है चौदह इंच का है, और यहाँ से लेके ऊपर तक जो है ये दस इंच का है। तो ये हो गया आपका ब्रीडिंग केज और ब्रीडिंग बॉक्स। तो आपको ये दोनों जो है प्रॉपरली फुल्ली अच्छी तरीके से रेडी करना है। उसके बाद मेल और फीमेल को आपको छोड़ देना है इसके अंदर। जब मेल विजल करेगा तब आपको समझ लेना है बर्ड जो है अभी हीट पे आ रहा है, और हीट पे आने के बाद आपको मीटिंग करते हुए दिखाई देगा कुछ इस तरीके से। देखिए तो गाइस इसी तरीके से कुछ मीटिंग करते हुए आपको अगर दिखाई देगा तो आपको समझ लेना है दोस्तों आपका बर्ड जो है अभी ब्रीड पे है और ये ब्रीडिंग करने वाले हैं। तो गाइस तो ये भी क्वेश्चन आता है दोस्तों कि ब्रीडिंग के लिए आप कौन सा फूड दें। अगर अच्छे फूड नहीं दोगे तो अच्छे ब्रीड नहीं करेगा। तो उसके लिए बहुत अच्छी तरीके से रिक्वायरमेंट होता है उसका कैल्शियम और मल्टीविटामिन और प्रोटीन। तो आपको ये सब चीज़ ध्यान में देना होगा, क्योंकि सीड मिक्स से वो लोग बहुत अच्छी तरीके से प्रोटीन मिलता है। फिर भी अगर आप चाहते हो तो कुछ मतलब इनको सॉफ्ट फूड दे सकते हो। सॉफ्ट फूड भी बहुत अच्छा सा मतलब प्रोटीन का सोर्स होता है। और कैटल फिश बोन आपके केज में हर दम 24 घंटे 24 आवर्स जो होता है आपको दे के रखना है, मतलब ख़त्म हो जाएगा फिर भी आपको कैटल फिश बोन जो है दे के रखना है, क्योंकि कैल्शियम का बहुत ज़्यादा इनका रिक्वायरमेंट होता है। आप मेडिसिन भी यूज़ कर सकते हो। ऑस्टोबीट नाम का एक कैल्शियम का मतलब मेडिसिन है जो लिक्विड फॉर्म में है, मैं यूज़ करता हूँ। और गाइज जो मल्टी फाइमिनरल होता है मल्टीविटामिन का, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तो ये सब चीज़ यूज़ करा के बर्ड्स को अच्छी तरीके से प्रॉपर तरीके से बर्ड्स को रेडी करना पड़ता है गाइस। सॉफ्ट फूड देना पड़ता है। देखिए गाइस सॉफ्ट फूड में मैं सॉफ्ट फूड का जो वीडियो है मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, सॉफ्ट फूड किस तरीके से बनाते हैं, और सीड मिक्स का भी मैं दे दूंगा। ब्रीडिंग के से पहले, गर्मियों के टाइम नहीं दोस्तों, मैं गर्मियों के टाइम सीड मिक्स अलग होता है, सॉफ्ट फूड अलग होता है, ठंड के टाइम अलग होता है और बारिश के टाइम भी अलग होता है। तो आप लोग कमेंट करो किस किस को ये वीडियो चाहिए, तो मैं उसका भी एक प्रॉपरली वीडियो जो है अपलोड कर दूंगा। तो गाइज क्या है, सॉफ्ट फूड, सीड मिक्स और मल्टीविटामिन कैल्शियम, ये तीनों चीज़ जब तक बर्ड्स अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगा अच्छी तरीके से, बर्ड्स का हेल्थ कंडीशन अच्छा होगा, बर्ड्स अच्छी तरीके से प्राइवेसी मिलेगा। जब बर्ड्स को आपको क्या है, बर्ड्स Cockatiel birds से ब्रीड लेने से पहले उसको बहुत सारा प्राइवेसी देना पड़ता है। आप उसके केज में सिर्फ दो दफ़ा ही आ सकते हो, या सुबह या शाम, दोनों टाइम आपको आना है। और बाकी जो पूरे दिन होते हैं उसको डिस्टर्ब कोई नहीं करना, क्योंकि जब वो बॉक्स में जाने लगता है, अगर कोई भी डिस्टर्ब अगर होता है तो वो लोग ब्रीड नहीं करते दोस्तों। तो गाइज़ मैंने मतलब जो जो मेडिसिन था और जो जो सॉफ्ट फूड था और सीड मिक्स था उसके बारे में बता चुके हैं, क्योंकि ब्रीडिंग के लिए ये सब चीज़ ज़रूरी है दोस्तों। इसका ब्रीडिंग का भी कोर्स होता है, आप इसको पंद्रह दिन अंतर अंतर या एक महीने में दो तीन बार आप दे सकते हो, हफ्ते में वो ब्रीडिंग कोर्स करवा सकते हो। अगर ब्रीड नहीं कर रहा है तो, अगर ब्रीड कर दिया है तो आपको कोई ज़रूरी नहीं है देने का। चिक्स जब तक नहीं निकल रहा है तब तक आप कोई भी मतलब मेडिसिन उनको प्रोवाइड नहीं करना। अगर बहुत तबीयत अगर ख़राब हो रहा है तो आपको उस बर्ड्स को पकड़ के दूसरे कहीं पर शिफ्ट करके उसको ट्रीटमेंट दे के फिर उसको उसी केज में देना पड़ेगा। तो गाइज़ आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है। तो तो गाइज़ यही सब चीज़ जो है, और बहुत जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ होता है बर्ड्स का नीचे का पोर्शन, नीचे जब बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाता है दोस्तों, इससे क्या होता है बर्ड्स को इन्फेक्शन लग सकता है। इन्फेक्शन लगने के बाद बर्ड्स जो है सूखा पड़ सकता है, तो आपको ये भी ध्यान देना है। तो बर्ड्स पालने से पहले आपको इंक्वायरी कर लेना है बर्ड्स को केयर कैसे किस तरीके से करना है, क्योंकि काफ़ी भाई जो है शौक शौक से बर्ड्स को लेके आते हैं मतलब घर पे, लेकिन कुछ दिनों बाद उसका शौक जब पूरा हो जाता है तो वो क्या है उसका केयर नहीं करते हैं, उसको एक जगह पे मतलब रखते हैं और कोई केयर नहीं करता है दोस्तों। उनका अच्छा था सॉफ्ट फूड भी नहीं देता है और अच्छी तरीके से जो है उनका केयर भी नहीं करता है। तो ये चीज़ मत करना दोस्तों। आपको कोई भी बर्ड्स अगर ले आ रहे हो घर में तो आपको उनके रिगार्डिंग जो है सिक्योर होना है, क्योंकि बर्ड्स भी। तो गाइज I hope कि ये छोटा सा बर्ड मतलब ब्रीडिंग का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा, और अच्छा लगे तो गाइज वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, SUBSCRIBE करना चैनल को, और वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करना। तो गाइज चलिए मैं छोटी सी और एक चीज़ दिखाता हूँ आपको। मेरे यहाँ पर कॉकटेल का चिक्स जो निकला है उसको मैं दिखाता हूँ।
तो गाइज़ ये देखिए मेरे यहाँ पर सेकेंड टाइम जो है बर्ड्स जो है ब्रीड कर रहा है और आपको देखा दिखाई दे रहा होगा ये कितना खूबसूरत सा कॉकटेल का चिक्स है। अभी खाने का पोटा जो है थोड़ा सा खाली है क्योंकि सुबह के सुबह के टाइम है और बर्ड्स को अभी मैं बॉयल राइस और बॉयल एग जो है दूंगा। अभी सॉफ्ट फूड दिया था, सॉफ्ट फूड खिला के उसको खिला दिया है और आप देख सकते हो कितना क्यूट सा ये बर्ड्स चिक्स जो है हुआ है। और ये सेकेंड टाइम का है गाइस, एक नहीं है और एक है चिक्स इसके अंदर। तो गाइस और एक चिक्स है इसके अंदर, ये बड़ा वाला है और बहुत दिन हो गया दोस्तों। इसका जो है आइज़ जो है धीरे धीरे ओपन भी हो रहा है। और ये देखिए दोस्तों ये रेड आइज़ में निकला है दोस्तों। <clears throat> तो गाइस ये चिक्स जो है रेड आइज़ में निकला है, देख सकते हो आप कितना क्यूट सा है। और अभी थोड़ा सा इसका खाने का ज़रूरत है क्योंकि बर्ड्स जो है अभी बाहर घूम रहा है, इसको अभी मैं बॉयल एग और बॉयल राइस दूंगा। तो गाइस देख सकते हो कितना क्यूट सा है। अगर आप भी चाहते हो इस तरीके से क्यूट सा आपके घर में भी कॉकटेल के चिक्स हो या बेबी हो तो आपको भी ज़रूर दोस्तों ज़रूर दोस्तों मेरा जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको फॉलो करना है दोस्तों। अगर फॉलो करोगे तो अच्छी तरीके से आपको भी जो है ब्रीडिंग का रिजल्ट मिल सकता है। तो गाइस देख सकते हो, देखिए ये भी छोटा सा ही है, उससे चार दिन या तीन दिन बाद ये निकला था दोस्तों, क्योंकि गर्मी गर्मी के टाइम जो है ब्रीड नहीं लेना है दोस्तों, क्योंकि मेरे यहाँ पर कॉकटेल ने ब्रीड कर दिया है, इस वजह से मैं अभी कुछ नहीं कर पाता हूँ। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा ठंडा रखने की ज़रूरत मत है इनको अभी गर्मी के टाइम में। तो मैं यही कोशिश करता रहता हूँ ये बर्ड्स जो है ठंडा रहे। तो गाइस देख सकते हो ये भी बहुत क्यूट सा हुआ है। अभी भी दो एग है अंदर,
देखिए गाइस अभी भी जो है दो एग अंदर है और दो चिक्स है। एक चिक्स जो है।
डेड इन सेल हो गया था क्योंकि मैंने सुबह उसको देखा था, उसके अंडे में से वो निकल रहा था। थोड़ी सी छेद देखे थे आ, मतलब अंडे में से, अंडे के अंदर जो थोड़ी सी छेद देखे थे, तो मैंने सोचा जो सुबह देख चेक करके गया था कि वो निकल रहा है, तो मैंने सोचा निकल जाएगा। लेकिन जब शाम को, जब दोस्तों शाम को मैं ऑफिस से आया तब मैं देखा कि जो वो चिक जो है अंदर ही अंदर मर गया, क्योंकि वो निकल ही नहीं पा रहा पाया। अगर मुझे मुझे अगर ये मतलब लगता कि ये निकल नहीं पाएगा तो उसका शेल को थोड़ा सा मतलब उसको हटा देते, हटाने के बाद उसको फिर से रख देते वो निकल जाता। लेकिन गाइस ऑफिस और घर के कामों के वजह से मैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता हूँ, जिस वजह से वो चिक्स जो है एक्सपायर हो गया। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए। पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में, नेक्स्ट कोई टॉपिक लेके। अगली बार दोस्तों बताऊंगा बजीज का, फ्रिंचेस का और जावा का किस तरीके से ब्रीडिंग का अपडेट, मतलब ब्रीडिंग का अपडेट दूंगा और ब्रीडिंग किस तरीके से लिया जाता है उनका भी मैं अपडेट दूंगा, क्योंकि ये वीडियो जो है बहुत लंबा हो रहा है, इसलिए मैंने सोचा नेक्स्ट वीडियो में आपको वो वाला सीन दिखाऊंगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।